Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बेसन का भुजिया। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बिल्कुल ही हेल्दी तरीके से। बेसन का भुजिया बनाने के लिए मैंने सबसे पहले यहाँ लिया है दो कप बेसन। बेसन में हम ऐड करेंगे हाफ चम्मच रेड चिली पाउडर, दो से तीन पिंच हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और हींग, एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड ऑयल। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी लम्स ना रहे। अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं कोई भी लम्स नहीं है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके एक डो रेडी कर लेंगे। एयर टाइट कंटेनर में भरकर बेसन का भुजिया रखेंगे तो एक मंथ तक आप खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगता है। डो रेडी हो चुका है। अब हम सांचे में ऑयल लगा लेंगे। ऑयल हमें इसलिए लगाना है ताकि डो हमारा चिपके नहीं और आसानी से निकले। हाथ में ऑयल या फिर पानी लगाकर डो को इस तरीके से रेडी करके सांचे में डालना है। सांचे का ढक्कन हमें इस तरीके से घुमा घुमा कर लगाना है। कढ़ाई गरम हो चुका है। अब हम ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल। चाहे तो आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। ऑयल भी गरम हो चुका है। अब हम ऑयल में डालेंगे बैटर। इस तरीके से घुमा घुमा के हमें सारा बैटर ऑयल में डालना है।
आप जो ऑयल में बबल्स देख रहे हैं, जब तक ऐसा बबल्स आए तो हमें नहीं पलटना। बबल्स हल्का कम हो जाए उसके बाद हमें पलटना है। हमें लो टू मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है। बेसन का भुजिया बनने में दो से चार मिनट लगता है। अगर आप हमारे बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो बेसन का भुजिया बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। अगर आपको हमारी ये नई रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।